वेलकम बैक टूमाई चैनल गाईज आज देखते हैं यन्याफ पी नॉन फर्म पेरोल का जो डाटा आएगा उसके बाद गोल्ड का क्या मुविंट रहेगा उससे पहले क्या रहेगा हम किस तरह से गोल्ड में फोरेक्स मार्केट में गोल्ड का जो पडूलर कमोडिटी पहले को आइडियास हैं इंपोर्टन लेवल क्या है उससाब हम डिसकस करेंगे इस वीडियो में ठीक है और फिसके बाद मार्केट एक बड़ा मुमेंट भी करता है सब डिसकस करेंगे हैं चार्ट के ऊपर ठीक है तो विदाउट वेस्टिंग दाइम लेस्ट स्टार्ट दी अनलिसिस अप टूडए जो भी लोग नए हैं मेरे चैनल पर तो क्योंकि मैं लाइव सेशन करता हूं लाइव ट्रेडिंग उसमें आप जॉइन कर पाओ तो उसके लिए बेल आइकॉन को भी अन करना और जिसक्रिप्शन में लिंक है वहां से जाए कि आप अपना फॉरेस्ट का अकाउंट अपन कर सकते हो एक्सनेस के साथ एक्सनेस में अका अप प्रोसेस करें आपका फ्रेक्स टेडिंग और फौरेक्स जर्नी आप स्टार्ट कर सकते हैं तो विदाट वेस्टिंग दाइम लाइस्ट स्टार्ट ती वीडियो तो सबसे पहले क्या करते हैं फोरेक्स फट्री एक्सवट्री पर हम देखते हैं कि क्या आज डाटा है उसके लिए गोल्ड के अगेस कौन सी गरंसी युस्टी गरंसी है तो युस्टी हम बस अंट रहेंगे अपलाई फिल्टर करेंगे फिल्टर में जाकर है ठीक है और थोड नॉन फर्म अनेंप्लाइमेंट चेंज उसके साथ अनेंप्लाइमेंट रेट का भी है यह दोनों न्यूस का डाटा हर बार अलग आता है एक पॉसिटिव आएगा तो एक का निगिटिव आता है ऐसे रहता है तो इसमें डिरेक्शन आमको तोड़ा वालेटिल रहता है तो सीथा मैं लेके चलता हूं चार्ट के उपर गोल्ड है तो गोल्ड के चार्ट के उपर हम देखते मंतली थोड़ा क्या दिख रहे है कैंडल तो अभी जस्ट दो इन स्टार्ट हुए मंतली कैंडल और हमको पता है कि इस वाले एरिया के उपर मार्केट नहीं है जो यह व तो यह अर्या के मार्केट उपर नहीं गया और मंतली कैंडल इसके उपर क्लोज होना लीए तो यह वाला कि इस तो इसे वेरी स्ट्रॉंग रेजिस्टन इसके उपर मार्केट सस्टेंड नहीं कर रहा है यह मंतली कैंडल पर हमको पता लागा कि टूट तू थाउजन का लेवल एक स्ट्रॉंग रेस्ट्रास है ओके वीकली शिप्ट होते हैं वीकली देखते क्या हैं तो वीकली कै प्राइडे का वेट कर रहे हैं सभी लोग फ्राइडे का वेट करें फ्राइडे को एक बहुत बड़ी गोल्ड के बहुत एक क्रूशल डाटा का वेट करता है कि इसमें बहुत होता है मार्केट नीचे मार के उपर भी जाता है टेक है डेली टाइम पर में आपको एक स्ट्रक्चर बादा दो देगा मार्केट क्या कर रहा है अब यह तक यह जो फॉल है यह जो तीन चार दिन में मार्केट गेर रहा है नहीं तो लाश्ट फ्राइड़े के बाद मार्केट एक साइडवेज टो यह एक सब्सक्सक्राइब बांत अर чисन dużo करा है कि और उश्छे नहीं बोड़ की हानी तरेस्पूर रिवसल को यह अर्क होतो बना लेते कि यहां एक सपोट नहीं तहां यहां एक resistant था एक रेजिस्टन्स था वो यहां क्या कर रहा है क्ज़यों पर एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है इस एया पर लब यहां एक तो यह बहुत इंपोर्टन लेवल है यह वाला जोन करके कभी भी हमको काम करना है लाइन वगरह पर बहुर सा नहीं रिखना एक बॉक्स बना के गाम करना है जोन बना के लिए तो डेली टाइम फ्रेम के लिए अल टाइम हाइब हम देखेंगे रीसेंट हाइग उनसा है तो आ आज के दिन मार्केट 2050 तक जा सकता है तो मार्केट कें टच दिस लेवल आफ्टर एंएप्पी ठीक है आफ्टर एंएप्पी मार्केट कें टच दिस लेवल तो यह उपर का एरिया हम तोड़ा मार्क कर लेते हैं यह वाला जो टू-050 तो टेली टाम प्रेम पर हमने लेवल्स निकाल दिये शिप्टिंग तो यह फोन पर है यह फोर पर हमको ना मार्केट एक बहुत बड़ा लास्ट महिने में बहुत सही मोमेंट जिया है यह लास्ट इनफी न्यूज थी यहां ठीक है इस वाले न्यूज पर इस वाले जो गैंडल दिख रहे हैं यह वाली गैंडल थी इस न्यूज नीचे अमारा बड़ उसके बाद मंदे के दिन मार्केट कंटिनूसली ऊपर जा रहा है ठीक है तो यह घामको बतलाएगा कि एनफी तो तू से थ्री डेज मार्केट कॉंसलोडेट किया जैसे यह ने फी न्यूज आए उसके बाद मार्केट न्यूज से पहले थोड़ा वेट करता है लिक्विडिटी मतलब मार्केट में मैनिप्लेट करता है लोगों को मैनिप्लेशन कर गे कुछ लिक्विडिटी आती है मार्केट पैसा आता है उसके बाद गोल्ड उपर याथ है तो यह थोड़ लेवल पर ऊसिदा भुल मार्गेट यहां यहां आपको की हुष हुआ ह मर्केट यहां ऊपोर्टी जाएंगा तो अब आप शुलारा इरे और यह यह बोक्स चुर्श तॉ tipsUP इस य्चैन कि be all right कि கुल्सलोडेरेशन एरिया है क्यों गंसलोडेशन अने मेले कब से कंसलोडेशन कर रहा है उन्नीस ओक्टॉमबर से क्लिर डारेक्षिन नहीं है ठीक है कि मार्गिट उसी एरिया में 2000 से लेके फिल फेड का दाटा भी था स्वेड की मीटिंग थी उसके बाद आभी एने पी है तो एने पी के बाद हम मार्केट में मुवमेट एक्सपेट कर सकते हैं एक व मार्क錢 इस् कॉँलडेशन क्या है एक क्लियर बहुत सही रिजिस्टेंस एक ने ने के लिए lord यह 10 लेवल मार्केट बहुत बार इसको ब्रेक नहीं कर पाराई ब्रेक कर रहा है वाट उसके उपर सस्टेन नहींग अदेगा है रहे की के ड्ल हों की भी मार्केट री ट्रिष करने आया treatment शेयर और उसी लेवल के नीचे नीचे यहई अब इस लेवल को कित्रीवार मार्केट ने टेच अप दिये गए कित नहीं गया कियों कि मार्केट बैसिक थेक पर यaking शाहा किमार्केट को मैनिपलेशन मार्केट को लिकविविडिक केसी केसे ऐगार्क करने के उपर गहाए यह कुछ बहुत सारी लोगों ने एंट्री बनाई टीके डेली टाइम्फ्रेम्मेय बहुत बढ़ा टाइम्फ्रेम में मार्केट करने के बार रेकित अवर सब उपसंब जाना चाहिए Northern or भी उसके बार देख सकती हैं Temper world होना कि मार्केट नीचे गिरेगा है तो यह जो नीचे गिरा है यहां क्या है लिक्विडिटी ग्राइब करने के लिए मार्केट फॉल होगा है यह यह जो एरिया है यह यहां मार्केट ने बहुत सारी लिक्विडिटी ग्राइब किया है यहां है लिक्विडिटी है तो यह से लेके 1992 तक यह बहुत तगड़ा सपोर्ट सॉरी तगड़ा रेजिस्टन्स है बहुत स्ट्रॉंग क्रूशल रेजिस्टन्स हमें इसको बोलते हैं तो इसको देखना रेजिस्टन्स यह ब्रेक भी होते हैं तो उपर सस्टेन होने चाहिए यहां सस्टेन भी हुई बट रीटेस्ट फेल रीटेस्ट के बाद नीचे भी आया तो यह जो रेजिस्टन्स है यह बहुत स्ट्रॉंग लिवल है आप इसको नोट करके रगना जो भी फॉर एक्स में रगते हैं उनके लिए तो थर्टी मिनी टाइम फ्रेम पर क्या है वहीं सेम पैटर्न डाउनसाइड के लिए थोड़ा हम सपोर्ट बनाएंगे सपोर्ट क्या है डाउनसाइड का बहुत बार रिजेक्शन आया यह वाली एक ट्रेन लाइन यह देख सकती हुआ कि यह जो रिजेक्शन है ना तो यह उसके बाद मार्केट तीसरी बार यहां सपोड लिए और फर्थ राइम यह वह ब्रेक्शन बार्केट फिर साइडवेज है वह ब्रेक्शन बहुत ब्रेक्शन दीख रहे आपको प्रॉपर मतलब क्या होता है गोल्ड जब किसी रिख्याव पे इंपोर्टन लेवल पर रहता है तो ऊदर मार्केट थोड़ा बहुत मैनिपलेशन करता है और आगे एक हफते के बाद कुछ न्यूज वगेरा है तो उस हफते में आपको ज्यादा मुमेंट नहीं बलेगा बट जो न्यूज है उस दिन के बाद जो न्यूज आने के बाद मुमेंट आपको कितना मार्केट 20 से लेगे 30 डॉलर ऊपर गया था तो यह आप देख सकते कि फ्राइडे की दिन कैसे मुमेंट रहता है तो 30 मिन टाइम फ्रेम में हम देखते हैं उसके बाद 15 मिन पे इंट्री होगरा बनाने के लिए 15 मिन थोड़ा अब जरू करते हैं बट 15 मिन टाइम फ्र हं बना हुआ है तो इस पर इंट्री लिए ले लुएत इतना खास निया है चींकि त्रेंडिंग मार्केट में 52 रेम पे ये डिवर आप को कुछ हमर तो यहां कुछ बेरी सिगनल दिखा रहा है तो इतना मैंटर नहीं करता हो इतना उसके उपर बहुरा सा रखे जाना नहीं चाहिए होगो कर तो प्रेवस ताइम मार्केट एस एरय पर था थोड़ा तो निएक्स टारिक विल भी विप ब्रेक करता है तो नेक्स टार्केट टेट यह जो वीक फिल का अम टार्गेट फिल कर सकते हैं यहां भी मार्केट रुखेगा यह निफ पी के पहले से पहले मार्केट इधर तक आता है तो फिर यह लेवल करना बहुत आसान है बहुत मुश्किल है यह लेवल के बाद ही फिर ब्रेक होगा तो जो भी फॉरेक्स में ट्रेड करते हैं और आज अकाउंट और अकाउंट में और मनी मेरेजमेंट से मैं थोड़ा बात करना चाहता हूं बहुत सारे लोगों का यह पी न्यूज में नी तो यूए सेशन में अकाउंट जिरो होता है क्यों होता है गाइस देखो जो डॉलर का अकाउंट रहता है ना उसके उपर आपको जो लॉट साइज है भी होसकता है और और ऐसी निव्यद एक ओंपने यह यहां फिर और फिर फिर टो मैं मैंनेजद हे सकता है इसी का अचंट हजार डॉलर यहका मैं इसी का अकाउंट हजार में तो वह तो उनके लिए 0.05 इसमें पैसे बन जाएगा आपका एक परसंट बन जाएगा जब यूएस में ट्रेल करते है यूएस मार्केट जब ऑन रहता है रहता है यूएर्क सेशन तो आपको यह लोट सेज लेके जाना चाहिए लंडन सेशन में आप कॉंटिटी बढ़ा सकते है यह लंडन सेशन आपको मुमेंट बोच लोगहारा मिलती है यह आपको देख रहे हो यह कल रात कल का लंडन सेशन में उसमें मैं लगबग 200 300 अगर कमा लिया थे लंडन सेशन अब इस लंडन सेशन लंडन सेशन में मार्केट सोली मोग घरता है तो उसमें आपको डिस्टीन लेने के लिए टाइम अगरा रहता है अपको अकौंट को आवरेज करने के लिए टाइम रहता है तो मनी मेरेजमेंट करना खिसी का लोगहारा हो चुका है पिछले वीक में नहीं तो पिछले कुछ दिनों में तो रिक्योरी करने के लिए एक अपोर्चेटिती तरह नहीं देखना है आपको यहां पिछला वीक का जो भी लॉस है मैं यह पिमें रिक्योर कर दोंगा ऐसे नहीं देखना है क्यूंकि वहां जिरू भी हो जाएगा आपका तो प्रॉपर आपको सेटॉप का वेड़ करना है सपोर्ट का है रिस्स्टेंस का है उसका वीड़ करना इसी अपर मार्केट रेस्टन्स का रहा है तो नहीं यहार यहां से यहां से मार्केट गिर सकता है नीचे ना ऑट ब्रेकाउट ट्रेड अब देखते हो ब्रेकॉट्रेड ए ब्रेकाउट्रेड रियाक लेना था बड़ नहीं ह्वा फिर से मार्केट आ गाई जो के ब्रेकाउट रेड आप लेने जाओगे तो फिर वह ब्रेकाउट ट्रेड के ब्रेकाउटके बाद मार्केट को पूर के चलुआ है केंडल क्लोजिंग दिखनी चाहिए ठीक है केंडल प्लोज हो रही है क्या यहां 30 मिनिट चल रहे हैं ना वन वन आवर की कैंडल में 30 मिनिट बाकी है आपे भी बी का बेट करो तर्टी मिनिट के बाद क्या पता है कैंडल ना ऐसी बन जाए तो यह भी मैंटर करता है आपको थोड़ा क्लोजिंग के उपर आपको यह ले मैं तो इस इस फॉर टूडए किसी को मेरा अच्छा लगा कुछ चीज़े माइनी में आई कुछ चीज़े आपको थोड़ा बहुत आईडिया आया होगा कि गोल में किस तरह से आज प्लान बन सकत है तो हिट लाइक बटन आफ इस वीडियो ठीक है और मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्स्राइब इस चैनल ठीक है और बेल आइकन को भी आउन करना ताकि अपडेट होगे आपको मिलता रहे ठीक है अगली वीडियो में नहीं तो मिलते शाम को आम लाइव सेशन में में आपको बताएं कि कैसे तरह से ट्रेड बनता है लाइव ट्रेड होगेरा करके हम दिखाएंगे ठीक है तो टील दे टाइम बाइवाई सी यू मिलते लाइव सेशन में